Hello and welcome back everyone, मेरा नाम है आशीष और आप देख रहे हैं Testy Codeiz channel. So guys, आज हमारा चौथा पार्ट है हमारे Online food ordering application का। ये रहा हमारा लैपटॉप का स्क्रीन और यहाँ पर हम डेस्कटॉप पे भी जो हमने फूड ऑर्डर एप्लीकेशन को सारे नोटपैड में हमने लिख रखे हैं, ये सारे part one, part two, part three. तो एक काम करते हैं, इन सारे पॉइंट को कॉपी कर लेते हैं। कॉपी करने के बाद हम ओपन कर लेते हैं अपना प्रोजेक्ट। तो हमारा प्रोजेक्ट ये रहा, डबल क्लिक किया हमने, ओपन हो गया। और इसके पाथ वाले सेक्शन पे आप चाहो तो यहाँ राइट क्लिक करके भी बना सकते हो न्यू टेक्स्ट रिच डॉक्यूमेंट करके, लेकिन यहाँ मैं रिकमेंड करूँगा कि आप डायरेक्ट विजुअल स्टूडियो कोड पे बनाना। तो पाथ वाले लोकेशन पे सी एम डी टाइप करना है आपको। जब टर्मिनल आपका ओपन हो जाए तो आप कोड स्पेस डॉट लिख के एंटर करिए। इसके बाद आपका पूरा पूरा प्रोजेक्ट आपके विजुअल स्टूडियो कोड पे ओपन हो जाएगा। जब विजुअल स्टूडियो कोड पे ओपन हो जाएगा तो यहाँ पर आप अपना रीड मी फाइल बना सकते हैं। रीड मी फाइल में ये जो कंटेंट भी मैंने कॉपी किया है नोटपैड पे जो लिख के दिखा रहा हूँ वो सारा चीज़ मैं यहाँ पे लिख दूँगा, ठीक है। तो देखो लेफ्ट साइड पे आपको दिख रहा होगा ये हमारा फर्स्ट प्राइमरी फोल्डर है। इसी प्राइमरी फोल्डर के अंदर हमें न्यू फाइल पे क्लिक कर दिया, ठीक है। और यहाँ सिंपली हम टाइप कर रहे हैं read me, R E A D M E dot M D, ठीक है, read me dot M D. अब यहाँ पर read me dot M D file पे आप कुछ भी टाइप करो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ये रीड नहीं होने वाला, ठीक है। सिर्फ इसको गिट ही रीड करता है, गिट में सारे इंस्ट्रक्शन मिलेंगे आपको। ये सारी चीज़ भी इसके ऊपर भी एक अलग सेपरेट वीडियो हम बना देंगे। फ़िलहाल तो अभी हम इसको थोड़ा सा आपको दिखा देते हैं। यहाँ पे आप हैश के साथ डिनोट कर सकते हैं, बट एक काम करते हैं, अभी सबसे पहले तो हम अपना पार्ट फोर का यहाँ पे चैप्टर लिखते हैं। हम आज के वीडियो में हम क्या-क्या सीखने वाले हैं। तो यहाँ टाइप करते हैं पार्ट फोर हाइफन हाइफन, ये एक तरीके से डिज़ाइनिंग दे रहे हैं, ठीक है। और इसके अंदर हम सारे वो पॉइंट्स लिखेंगे जो पॉइंट हम आज के इस वीडियो में कवर करेंगे। तो सबसे पहले आज के इस वीडियो में हम कवर करेंगे data and data model. Data model कैसे बनाया जाता है और एक डमी डेटा कैसे स्टोर किया जाता है। तो इन सारे टॉपिक्स पे हम कवर करने वाले हैं। तो यहाँ पे सिंपली सबसे पहले लिख देते हैं हैज़ स्पेस प्रेस के make, make a model for data handle, ठीक है। डेटा हैंडल के लिए एक मॉडल क्रिएट करेंगे। एक काम करते हैं, यहाँ पे हैज़ लिखते हैं, ये जो पार्ट्स है ये ज़्यादा थोड़ा सा अट्रैक्टिव लगेगा, ठीक है। तो हम जितने सारे पार्ट्स के नेम लिखे हैं इन पे हम हैज़ डिनोट कर दे रहे हैं। और यहाँ पे भी हैज़ दे के स्पेस प्रेस कर दोगे तो ये आपको कुछ ऐसा डार्क बोल्ड कलर से दिखने लगेगा, ठीक है। और इस वाले को मैं हटा देता हूँ यहाँ से।
यहाँ पर हम अब इसके नीचे हम इसके सारे सब पॉइंट्स लिखेंगे। तो ऊपर वाले एरो को कॉपी करके यहाँ पर सिंपली हम पेस्ट कर देते हैं और पेस्ट करने के बाद अब यहाँ पे हम सब पॉइंट्स बनाते हैं। पहला पॉइंट हम यहाँ पे क्रिएट करेंगे एक डेटा मॉडल, ठीक है। एक डेटा मॉडल क्रिएट करेंगे तो उसके लिए मैं लिख देता हूँ create food model. Second point पे हम यहाँ पर क्या करेंगे, एक डमी डेटा क्रिएट करेंगे। तो create data dot T S लिख देते हैं, जिसमें कुछ डमी डेटा अपने पहले से सेट कर देंगे, बाद में हम उसी पे हम आगे इंसर्ट अपडेट डिलीट कराते रहेंगे with the help of API mean stack, ठीक है। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ create data dot T S used for dummy data. At least front में हमें कुछ डेटा दिखता रहेगा ना तो ज़्यादा अच्छा लगेगा, ठीक है। अगेन अब हम क्रिएट करेंगे एक सर्विस, तो नहीं सर्विस नहीं, पहले इमेज ऐड करेंगे, ठीक है। तो यहाँ लिख देता हूँ add image in accessories folder, sorry assets folder, ठीक है। जो हमारा एसेट्स फोल्डर होता है उस फोल्डर के अंदर हम कुछ इमेज ऐड करेंगे और उस इमेज में मतलब आ, हमारे पास कुछ डमी इमेज है, सात आठ इमेज, जैसे पिछले वीडियो में अगर आपने नहीं देखा तो मैंने फिर से बोल रहा हूँ, आपको डिस्क्रिप्शन पे वीडियो का लिंक मिल जाएगा, आप वहाँ से देख सकते हो, ठीक है। आई बटन पे मिल जाएगा, लास्ट में कार्ड्स में मिल जाएगा। एंड आफ्टर that हम यूज़ करेंगे क्रिएट सर्विस, एक सर्विस बनाएंगे with the help of Angular C L I. Angular C L I के थ्रू हम एक सर्विस बनाएंगे और सर्विस में हम डेटा को सारे रिट्राइव करेंगे, जो भी डमी डेटा हमारा यूज़ करूँगा डेटा डॉट टी एस में, ठीक है। और ये बेसिकली डमी डेटा तभी तक यूज़ करूँगा मैं जब तक मैं डिज़ाइनिंग वगैरह अपना डैशबोर्ड ना कर लूँ। तो सर्विस जो बनाऊँगा, सर्विस में create, update, delete, view, edit, इन सारे मेथड हम डिफाइन करते हैं, डेटा को ऑब्जर्व करते हैं, ठीक है, जिसमें हम डेटा किस तरीके से है और उसका किस टाइप का डेटा है उसको हम ऑब्जर्व करते हैं। तो एक काम कर लेते हैं, इस वाले पॉइंट्स को हम पहले कवर करेंगे, ठीक है। तो आते हैं अपने टर्मिनल पे, अब आते हैं अपने प्रोजेक्ट के अंदर सी डी कमांड के थ्रू, और अब प्रोजेक्ट के अंदर आ गए हम। यहाँ पर इसको सबसे पहले ओपन कर लेते हैं, एस आर सी को ओपन कर लेते हैं और ऐप को ओपन कर लेते हैं। इसी ऐप के अंदर अब देखो हमारा राइट क्लिक करेंगे, एक न्यू फोल्डर क्रिएट करेंगे। न्यू फोल्डर का नाम होगा शेयर्ड, क्योंकि ये शेयर टाइप का रहेगा। हमारा जो डेटा का मॉडल होता है शेयर टाइप का होता है, मतलब कहीं भी हम यूज़ कर सकें। और इस शेयर्ड के अंदर एक और फोल्डर बना रहे हैं मॉडल्स, मॉडल नाम का, और इस मॉडल के अंदर एक फ़ाइल बनाएंगे फूड डॉट टी एस। इसके अंदर हम एक फ़ाइल बनाएंगे food dot T S. Food dot T S में बेसिकली हम data and data type define करेंगे कि हम क्या-क्या डेटा यूज़ करने वाले हैं और उसका क्या-क्या टाइप होना चाहिए। तो यहाँ पे हमने दिया फूड डॉट टी एस। अब उसके बाद इस फाइल को सबसे पहले हम लिख लेते हैं। तो इसमें सबसे पहले सिंपली एक क्लास एक्सपोर्ट कर लेते हैं फूड नाम से। तो क्लास एक्सपोर्ट करने के लिए सिंपली आपको लिखना पड़ेगा एक्सपोर्ट क्लास स्पेस फूड और फूड यहाँ पे आप ऑब्जेक्ट टाइप का डिफाइन करेंगे, ठीक है। आईडी एक्सप्लेनेशन कोलन स्ट्रिंग, हम यहाँ पे आईडी को स्ट्रिंग में ले रहे हैं, ठीक है। और आगे एक्सप्लेनेशन इसलिए दे रहे हैं कि हम अभी यहाँ पे कुछ हम वैल्यू डिफाइन नहीं कर रहे हैं। अगर आप एक्सप्लेनेशन नहीं लगाते हैं तो एरर जनरेट करेगा, तो इसलिए मैं रिकमेंड करूँगा कि आप एक्सप्लेनेशन लगा लगाएं, ठीक है। अब यहाँ पे हम नेम, नेम भी हमारा स्ट्रिंग टाइप का होगा, नेम कोलन स्ट्रिंग। और इसी तरीके से यहाँ पर हम ले लेते हैं प्राइस। प्राइस जो होगा, प्राइस भी आप चाहो तो स्ट्रिंग रख सकते हो, बट नंबर हम प्रेफर करेंगे क्योंकि हमें वहाँ पे करेंसी एज ए नंबर में शो करानी है, ठीक है। अब देखो मैंने यहाँ एक्सप्लेनेशन नहीं लगाया तो देखो एरर दे रहा है, तो जैसे मैं एक्सप्लेनेशन का सिंबल यहाँ पे लगाऊंगा एरर दूर हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद हम यहाँ पे यूज़ करने वाले हैं टैग, क्योंकि टैग वहाँ पे काफ़ी सारे टैग होते हैं कि किस से रिलेटेड डेटा है। अगर आपने Angular 13 में हमारा Food Order Application देखा होगा तो आपको याद होगा ऊपर टॉप पे ब्लू कलर से टैग से दिखते थे, ठीक है, कि किस टाइप का फूड है, वेजिटेबल है, नॉन वेजिटेबल है या कैसा है, तो उसी हिसाब से ये टैग्स रहेंगे। उसके बाद फेवराइट, फेवराइट में वो रहेगा कि अगर आप विश लिस्ट में ऐड कर देते हैं तो आपके फेवरेट लिस्ट में ऐड हो जाएगा। ये बुलियन टाइप का रहेगा डेटा। उसके बाद यहाँ पे कुछ हम स्टार प्रिंट कराएंगे, मतलब रेटिंग, रेटिंग पिछ, हाँ पिछले वीडियो में आप लोग को रेटिंग में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हुई थी, लेकिन इस वीडियो में आपको एक परसेंट भी प्रॉब्लम नहीं होने वाली, क्योंकि मैंने उसका सोल्यूशन ऐसा रखा है कि बाय डिफ़ॉल्ट ही हम ऐसा कमांड हिट करेंगे जिससे कि आपके भी सिस्टम पे ऑटोमेटिकली रेटिंग इंस्टॉल हो जाएगा प्रॉपरली। ओके, उसके बाद हम इमेज यूआरएल ले रहे हैं, इमेज यूआरएल भी स्ट्रिंग टाइप का ले लिए। और उसके बाद हम यहाँ पे यूज़ करेंगे ओरिजिन्स। ओरिजिन्स मतलब कि डेटा ये जो चीज़ बन रहा है मतलब कौन से जगह से बिलोंग करता है, ओरिजिन्स में आप डाल सकते हो, ठीक है, मतलब कहाँ का ये डिश है। तो बेसिकली पूरा completely online food order application में पूरा कम्प्लीटली उसी तरीके से मेनू वगैरह इसमें दिखेगा जैसे हम पिछले वीडियो में देखे थे, उससे बहुत चीज़ें आगे मतलब नेक्स्ट लेवल में होने वाली है यहाँ पर। तो हम यहाँ पे क्विक टाइम वगैरह भी दे दे रहे हैं कि कितनी देर में हमारा डिश बन के तैयार होगा। तो ये रहा हमारा डेटा एंड डेटा टाइप। और अब इसी डेटा टाइप के बिहाफ पे हम डेटा को हैंडल करेंगे अपने सर्विसेज में। तो यहाँ पे हमारा क्रिएट फूड मॉडल क्रिएट हो चुका है। अब यूज़ करते हैं क्रिएट डेटा डॉट टी एस। अब हम यहाँ पे यूज़ करेंगे डेटा डॉट टी एस। तो उसके लिए हम एस आर सी के अंदर ही डेटा डॉट टी एस नाम के फाइल बनाएंगे।
यहाँ पे हम यूज़ करेंगे डेटा डॉट टी एस। अब डेटा डॉट टी एस में हम कुछ डमी डेटा यूज़ करेंगे। तो डमी डेटा के लिए हमें सबसे पहले तो यहाँ पर हमें इंपोर्ट करना पड़ेगा अपने मॉडल को। तो डेटा मॉडल को बिना इंपोर्ट किए हम उसके बिहाफ पे हम डमी डेटा नहीं डाल सकते। देखो जैसे ही इंपोर्ट फूड लिखें, ये हमारा Angular एसेंशियल क्या वर्क किया, ऑटो सजेशन दे दिया कि यहाँ पर इस लोकेशन पे आपका ये रखा गया है फाइल, ठीक है। अब यहाँ पर simply export class sorry export constant एक तरीके का वेरिएबल होगा सैम्पल फूड, मतलब फूड का हम सैम्पल यहाँ पे कुछ स्टोर करने वाले हैं। और हाँ, अगर आपने फूड का फूड सैंपल का अगर जो भी, भी प्रॉब्लम हो, आपके पास फूड सैंपल नहीं है, तो आप हमारे Angular 13 वाले गिटहब के रिपोजिटरी में जाके वहाँ से आप उठा सकते हैं, ठीक है। तो मैं भी वहीं से लेके आके रखा हूँ यहाँ पे नोटपैड पे अपने, तो वहाँ से मैंने सिंपली इसको पूरा को पूरा उठाऊँगा इस ऑब्जेक्ट को और अपने इस प्रोजेक्ट में हम पेस्ट कर देंगे, ठीक है। तो आप लोग भी अगर नहीं मिलता कोई इस डेटा और डेटा टाइप का आपके पास कोई भी डेटा, तो आप एक काम कर सकते हो, आप उठा सकते हो। अब देखो यहाँ पे कुछ एरर आ रही है, एरर सिंपली कुछ भी नहीं है, एक्चुअली एरर इसलिए है क्योंकि मैंने डेटा टाइप जो रखा है फूड डॉट टी एस में, वहाँ पे ये वैल्यू मैच नहीं कर रही। तो ये वैल्यू मैच कराने के लिए हमें सिंपली रिप्लेस करना पड़ेगा, जो जो वैल्यू यहाँ पे है उसको रिप्लेस करना पड़ेगा। देखो यहाँ पे नंबर है, पर वहाँ पे भी नंबर मैंने दिया है, पर यहाँ वहाँ पे कुछ एरर नहीं है, यहाँ पे एरर है। तो इस वाले डेटा को मैं रिप्लेस करने वाला हूँ। कैसे? जो हमने स्टार लिखा है इसका मतलब हमने स्टार वाले पॉइंट्स पे गलत किया है, तो इसको सिंपली डबल क्लिक करके कॉपी कर लेते हैं। और कॉपी करने के बाद कॉपी करके बाद फूड डॉट टी एस पे आते हैं। यहाँ स्टार वाले में देखो यहाँ स्टार्ट्स लिखा था, सेव कर दिया। अब एरर दूर हो जानी चाहिए। तो अब देखो अब टैक्स में एरर आ रहा है, तो इसी तरीके से टैक्स को भी हम कॉपी करेंगे और टैक्स को भी वहाँ पे रिप्लेस कर देंगे, जो भी वर्ड होगा हमें फ़र्क नहीं पड़ता, ठीक है। देखो वहाँ पे मैंने टैक्स लिखा है, यहाँ पे टैग है ओनली, मतलब एस और विदाउट एस का फ़र्क है, ठीक है। तो आप चाहो ओरिजिन्स भी सही है, सारी चीज़ सही है, और कुक टाइम भी सही है, हमारा इमेज यूआरएल भी सही है, स्टार भी सही है, बस टैग्स को हम हमें रिप्लेस करना है। देखो यहाँ पे स्ट्रिंग लिया हूँ, ऑब्जेक्ट टाइप का है, एरे टाइप का है, और यहाँ पे भी एरे टाइप का है, ठीक है। तो सिंपली हमने कॉपी किया, फूड पे आया और यहाँ पे हमने रिप्लेस कर दिया। अब एरर सारा दूर हो गया हमारा। उसके बाद इसको हम सेव कर लेते हैं, कहीं कोई भी एरर नहीं है। तो हमारा एक डमी डेटा कंप्लीट तैयार हो गया है। तो हमने दो पॉइंट यहाँ पे कवर कर लिए हैं। अब तीसरा पॉइंट आता है add image in assets folder. अब एसेट्स फोल्डर पे हमें इमेज पुट करना है। तो अगर आप लोग के पास इमेज नहीं है तो मैं इसके लिए भी यही रिकमेंड करूँगा कि आप लोग हमारे गिटहब की रिपोजिट रिपोजिटरी पे जाइए और Angular 13 food order application के एसेट्स फोल्डर से सारा फ़ोटो डाउनलोड कर लीजिए, ठीक है।
और बाकी ये सारे फ़ोटो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा एक जिप बना के, और आप वहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो मैंने लिख दिया image will provide you in description link, ठीक है। आप डिस्क्रिप्शन लिंक पे जाके सारी इमेज डाउनलोड कर सकते हैं सिंगल क्लिक पे। तो यहाँ पर हम आते हैं, ये डेस्कटॉप पे हमने इमेज नाम का फोल्डर रखा है, इसको डबल क्लिक करते हैं। देखो यहाँ पर सारे फ़ोटोज़ हमारे हैं। तो मैं सिंपली इसको राइट क्लिक किया, राइट क्लिक करके कॉपी किया। अब कॉपी करके डायरेक्टली मैं पेस्ट करता हूँ, देखता हूँ पेस्ट होता है कि नहीं। अगर नहीं होगा तो मैं इसे मैनुअली करूँगा। तो यहाँ मैंने राइट क्लिक किया, देखो पेस्ट का ऑप्शन हाइड है, तो हम यहाँ से पेस्ट नहीं करेंगे क्योंकि यहाँ से डेटा पेस्ट नहीं होने वाला। तो हम ओपन करेंगे अपना प्रोजेक्ट स्ट्रक्चर और यहाँ डबल क्लिक करेंगे, एसआरसी के अंदर आएंगे और यहाँ पे एसेट्स के अंदर पेस्ट कर देंगे। और जैसे ही पेस्ट कर देंगे यहाँ पे सारे के सारे डेटा लिस्टिंग हो जाएंगे और सेम ऑन टाइम पे हमें कोड पे भी दिख जाएगा। देखो फूड वन फूड टू सारे डेटा आ गए। एक बार मैं इसको रिफ़्रेश कर लिया। अब हमारे सिस्टम पे हमारे इस प्रोजेक्ट में आठ फ़ोटोज आ चुकी हैं आइटम्स की, ठीक है। और हमारे पास आठ आइटम भी है, यहाँ पे आईडी देख सकते हो आठ है, ठीक है। तो आठ डेटा है, आठ आइटम्स है और आठ फ़ोटो भी है। अब हमें क्या करेंगे, ऐड डमी इमेज भी डन हो गया। अब हम क्रिएट करने वाले हैं सर्विस। सर्विस क्रिएट करने के लिए हमें टर्मिनल ओपन करना पड़ेगा। तो टर्मिनल हमने ओपन कर रखा है ऑलरेडी। यहाँ पे हमें सिंपली कमांड हिट करना है N G, G for generate, S for service, और यहाँ सर्विस नाम का फोल्डर बना रहा हूँ, सर्विसेज नाम का स्लैश ए पी आई, यहाँ पे फूड नाम से मैं सर्विस क्रिएट कर रहा हूँ, ठीक है। तो ये ऑटोमेटिकली फूड नाम से सर्विस क्रिएट हो जाएगा। और इसी सर्विस के अंदर हम अभी सारा का सारा डेटा रिट्राइव करने के लिए लिखेंगे कोड। अभी तो फ़िलहाल हमारे पास डमी डेटा है, लेकिन इसके बाद जब मैं एपीआई बना दूंगा इस, इसी में, तो हमें बहुत सारी चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। H T T P, H T T P client module, बहुत सारी चीज़ की ज़रूरत पड़ेगी। वो सारी चीज़ बाद में देखेंगे। अभी फ़िलहाल एकदम सिंपली तरीके से इसको समझते हैं, ठीक है। तो ये रहा हमारा फूड सर्विस। अब इस फूड सर्विस में हमें करना क्या है कि डेटा को हमें अपना रिटर्न कराना है। जो भी हम हमारे पास डेटा है, सैम्पल डेटा है, उसको रिटर्न कराना है। तो उसको रिटर्न कराने के लिए आपको आना है कंस्ट्रक्टर के नीचे और यहाँ एक मेथड बनाना है गेट ऑल, मतलब जो भी डेटा है उसे मुझे पूरा का पूरा रिटर्न कराना है, तो गेट ऑल कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पे हम फूड डेटा टाइप क्या रहेगा हमारा, फूड। जैसे मैंने फूड लिखा, अब देखो यहाँ पर माउस जब आप ले जाओगे तो ऑटोमेटिकली आएगा क्विक फिक्स का। जैसे क्विक फिक्स पे आओगे तो लिखा है add import from shared model, ठीक है। तो शेयर्ड मॉडल का डेटा यहाँ पे हम इंपोर्ट कर लिए। अब अभी भी एरर दे रहा है। एरर इसलिए दे रहा है कि जब भी आप डेटा को रिटर्न करते हो और कोई डेटा टाइप डिफाइन करते हो तो, तो आपको डेटा रिटर्न कराना पड़ता है। तो यहाँ मैं लिखूँगा रिटर्न, देखो एरर दूर हो गया। और यहाँ पर मैं लिखता हूँ सैंपल फूड, जो भी सैंपल फूड है, देखो यहाँ पे लास्ट में दिखा रहा है एस आर सी के अंदर डेटा डॉट टी एस है। सैंपल फूड को मैंने रिटर्न करा दिया यहाँ पे इस मेथड पे। तब इसका मतलब है सैंपल फूड का सारा का सारा डेटा शो होगा जहाँ पे मैं चाहूँगा, जिस भी कंपोनेंट में मैं इसको कॉल करूँगा वहाँ पे ये पूरा डेटा मुझे दिखेगा। तो अभी ये पूरा पॉइंट कंप्लीट नहीं हुआ, तो इस पूरा पॉइंट का कंप्लीट करने के लिए मुझे एक और कंपोनेंट बनाना पड़ेगा जिसका नाम है होम कंपोनेंट। तो मैं यहाँ पे देता हूँ क्रिएट होम कंपोनेंट। तो होम कंपोनेंट यहाँ बनाएंगे और इसके कुछ सब पॉइंट्स बनेंगे, वो सब पॉइंट्स मैं नेक्स्ट पॉइंट पे कवर करूँगा। फ़िलहाल यहाँ पे अभी मैं होम कंपोनेंट क्रिएट करूँगा। तो सिंपली यहाँ कम-, कमांड दूंगा N G, G for generate, C for component, और यहाँ पे मैं कंपोनेंट किस पे बनाऊँगा, कंपोनेंट्स नाम के फोल्डर के अंदर, तो जो कि हमारा ऑलरेडी कंपोनेंट्स नाम का फोल्डर बना है, ये देखिए, ठीक है। तो इसके अंदर कंपोनेंट्स के अंदर मैं पेजेस नाम का फोल्डर बनाऊंगा। तो सिंपली मैंने दिया components slash pages slash home. अब इसका मतलब ये हुआ कि कंपोनेंट्स के फोल्डर के अंदर एक नया फोल्डर क्रिएट होगा पेजेस नाम से, और उस पेजेस नाम के कंपोनेंट्स के अन-, अंदर बनेगा हमारा home component dot T S और H T M L C S S file, ठीक है। तो ये हमारा कंपोनेंट इसलिए मैंने जनरेट करा दिया कि नेक्स्ट कंपोनेंट, नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट टॉपिक में हम पूरा इस पे H T M L, C S S, JavaScript का कोड पूरा कम्प्लीटली कवर करेंगे अपने होम सेक्शन को डिजाइन करने में, ठीक है, और डेटा को रिट्राइव करने में। तो यहाँ पे हमारा कंप्लीट ये बन के तैयार हो गया है। ये हेडर रहा, ये पेज का होम कंपोनेंट रहा हमारा। इसका टी एस देख सकते हो, इसके टी एस में अभी मैंने कुछ भी नहीं लिखा, एकदम ब्लैंक है, ठीक है, और इसके एच टी एम एल पे भी ब्लैंक है। तो रीड मी पे आते हैं और यहाँ पे सिंपली हम एक पॉइंट और एक पार्ट का और अपडेट कर देते हैं, हैज़, और यहाँ नेक्स्ट पार्ट के लिए मैं लिख देता हूँ पार्ट फाइव, पार्ट फाइव, और यहाँ पे लिख देता हूँ कमिंग सून, ठीक है। तो अगर इतने भी इस वीडियो में कोई भी कमेंट या कोई भी डाउट हो, कोई भी प्रॉब्लम हो रही हो, तो आप कमेंट्स में हमें रिप्लाई दे दीजिए, हम उसका रिप्लाई आपको देंगे सोल्यूशन के बिहाफ पे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक ले bye bye, keep practice, keep coding, take care.